कांगणा जिला के युबा दावकों के लिए धर्मशाला के सिंतेटिक एथलैटिक ट्रैक में 21 दिसंबर को जिला सरीय लंबी पर मध्यम दूरी की दौर परतियोकता का आयूजिन किया जा रहा है परतियोकता में जिला कांगणा के 13-15 वर्ष्ट तथा 16-19 वर्ष्ट आयू बर्ग के लड़के एवं लड़कियां हिस्सा ले सकते हैं दोनों बर्गों में पहले तीन स्थान प्रापत करने वाले परतिवागियों को नगत पुष्टकार देकर सम्मानित किया जाएगा जिला कांगणा के युवा धावकों ने धर्मशाला के सिंथेटिक एटलेटिक स्ट्रैक में 21 दिसंबर को जिला स्थरिये लंबीवा मध्यन दूरी की दोड़ परतियोविता का आयोजिन किया परतियोगिता में जिला कांगणा के 13-15 वर्ष तथा 16-19 आयोवर्ग के लड़के वा लड़कियों ने भाग लिया दोनों वर्गों में पहले तीन स्थान प्राप्त करने वाले प्रतिभागियों को नगत पुरुषकार देकर सम्मानित किया गया प्रत्म पुर्ष का प्रात करने वाले प्रतिभागी को 6,000, दुईतिय को 5,000 और 3,000 को 4,000 रुपे नगद राशी दी गई 13-15 वर्ष आयूवर्ग में लड़के वा लड़कियों को 3,000 मीटर तथा 16-19 आयूवर्ग में लड़के वा लड़कियों के लिए 5,000 मीटर दौड का ये आयूजिन किया गया था खेल भी भाग के होकी कोच एनपी गुलिरिया ने बताया कि 21 दिसंबर को सिंथेटिक ट्रैक में जिलस्तरिय दौड परतियोगिता का आयोजिन किया गया जिसमें 13-15 तथा 16-19 आयूवर्ग के धाव को ने भाग लिया जिलस्तरिय परतियोगिता में परतमती इंस्तान प्राप्त करने वालों का चैन राजिस्तरी ये प्रतियोगिता के लिए भी किया गया जो अगामी महा चमबा में आयोजित की जाएगी ऐसे है हमारा जो जिला युवा सेवब और खेला दिकारी कांगराइट धर्मशाला ये हमारा एक डिस्टिक लेबल से प्रोग्राम चलता है जिसमें 13 से 15 साल तक के बच्चे लड़के और लड़कियां और दूसरा ग्रूप होता हमारा 16 से 19 साल तक ये जो है ये हम हर साल एक टेलेंट हंट के एक प्रोग्राम के तहत हमारा डिपार्टमेंट हर साल ये प्रोग्राम करवाता है district level पे जो बच्चे आते हैं उनका हम एक दिन में ये दोनों races 5 km और 3 km जिसमें लड़के लड़कीं दोनों भाग लेते हैं 13 से 15 और 16 से 19 साल तक के बच्चे इसमें हिसा लेते हैं इसमें on the spot हम जो बच्चों के registration करते हैं वो हम उनसे अधार कार्ड या डेटो वर्थ जो भी उनका certificate होता है वो लेते हैं ताकि बच्चे सही दिशा में और सही आयू वर्ग में अपने अपने competition में जो है वो हिसा लेते हैं बक्तो चलैक छोड़े सी break का ये मिलते हैं break के बाद